नमस्कार बच्चों, Study Pillar ऑनलाइन के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। प्रयोगशाला सहायक की जोरों शोरों से हर बच्चे की तैयारी चल रही है। ऐसे में रिवीजन बड़ा ही महत्वपूर्ण है बच्चों, क्योंकि बिना रिवीजन के भले ही आप कितना ही पढ़ लो, आपने जितना पढ़ा है सारी की गंठड़ी बांध के आपको एग्ज़ाम तक लेके जाना है। तो अपन रिवीजन करते हैं और आज अपनी रिवीजन की जो बेहतरीन क्लासेज अपनी चल रही थी उसका सातवां पार्ट में लेके आया हूँ आपके लिए। इससे पहले अपन आवर्त सारणी, एस ब्लॉक, एटॉमिक स्ट्रक्चर इनका रिवीजन कर चुके हैं। ठीक है, एक सामूहिक रिवीजन भी मैं आपके लिए लेके आऊँगा। आज की क्लास में अपन गैसीय अवस्था जो चैप्टर है अपना इकाई पाँच, इससे संबंधित अपन रिवीजन करेंगे। इससे संबंधित महत्वपूर्ण सवाल जो बन सकते हैं वो करेंगे, जिसके अंदर बॉयल का नियम, चार्ल्स का नियम, आवोगाद्रो का नियम, डाल्टन का नियम, आदर्श गैस समीकरण, ग्राहम का विसरण नियम और गैसों का अनुगतिक सिद्धांत, इन सबको अपन जितने भी फॉर्मूलाज है उन सबको अपन रिपीट करेंगे और फिर सवाल करने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो आज की क्लास बड़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। इस क्लास के लास्ट में अपन ने जो पिछला चैप्टर अपन ने पढ़ा था कौन सा, एस ब्लॉक, उसका रिवीजन भी अपने साथ ही साथ करेंगे। तो बने रहिए अपने साथ, बेहतरीन क्लास होने वाली है। तो शुरू करते हैं गैस या स्टेट। इसके अंदर अपन पढ़ते हैं पहला बॉयल का नियम पढ़ते हैं बच्चों। बॉयल का लॉ क्या था, बस आपको नियम ही ध्यान रखने हैं, फॉर्मूला बेस्ड सवाल आएंगे, बिल्कुल कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो बॉयल के नियम में अपन क्या करते हैं बच्चों, तापमान को कांस्टेंट करते हैं। टी इज इक्वल टू क्या होगा, कांस्टेंट, टेम्परेचर नियत रखते हैं। और P V is equal to N R T जो कि अपनी आदर्श गैस समीकरण है, उसके अंदर यदि अपन तापमान को नियत कर दें, आर सार्वत्रिक गैस नियतांक ये तो होता ही नियत है बच्चों, और मोलों की संख्या भी क्या रखें अपन, नियत रखें, तो दाब व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा आयतन के। ठीक है, दाब किसके व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा, आयतन के। यहाँ से अपन क्या लिख सकते हैं, P one V one is equal to P two V two. ठीक है, इनका गुणनफल हमेशा क्या रहेगा बच्चों, कांस्टेंट। तो ये आपको ध्यान रखना है। क्या, पहला नियम बॉयल के नियम में तापमान को नियत रखते हैं, इसके कारण आयतन समानुपाती हो जाए, समानुपाती हो जाता है एक अपॉन दाब। तो इस हिसाब से अपन लिख सकते हैं P one V one is equal to P two V two. तो बॉयल का नियम ध्यान रखना है, बॉयल यानी कि तापमान नियत। नेक्स्ट दूसरा अपन पढ़ते हैं क्या, चार्ल्स का नियम, चार्ल्स गेलुसेक का नियम। इसमें क्या करते हैं अपन बच्चों, दाब को कांस्टेंट करते हैं। दाब को क्या करते हैं, कांस्टेंट करते हैं। दाब को कांस्टेंट करते हैं क्या हो गया बच्चों, PV is equal to N R T के अंदर देखो आप आदर्श के समीकरण है जो कि दाब को यदि कांस्टेंट कर दिया तो वी समानुपाती क्या हो जाएगा, ताप के, आयतन सीधा समानुपाती हो जाएगा ताप के। तो यहाँ से अपन लिख सकते हैं V one T one is equal to V two T two, यानी कि इनका अनुपात हमेशा क्या रहेगा, नियत दाब पर समान रहेगा। ठीक है, तो आपको सवाल के अंदर we one they they, we to दे दे और टी वन दे दे, तो आप टी टू निकाल सकते हो इस फॉर्मूला के सहायता से। बस आपको ध्यान में रखना है कौन से नियम के अंदर कौन से कंपोनेंट को कांस्टेंट मानना है, ये आपको ध्यान रखना है कि कौन से कंपोनेंट को कांस्टेंट मानना है, उसके हिसाब से आप फॉर्मूला ड्राइव कर सकते हो आदर्श के समीकरण की सहायता लेकर। तो बच्चों तीसरा नियम गैलुसेक के नियम में अपन पर क्या पढ़ते हैं, गैलुसेक का नियम, गैलुसेक का नियम बच्चों। गैलुसेक के नियम में अपन पढ़ते हैं क्या बच्चों, क्या नियत कर देते हैं अपन? आयतन नियत कर देते हैं। क्या आयतन क्या कर देते हैं? नियत कर देते हैं। और आयतन नियत करने के बाद P V is equal to N R T के अंदर अगर आप आयतन नियत कर दोगे तो क्या हो जाएगा? दाब समानुपाती तापमान, यानी कि P समानुपाती T। और यहाँ से अपन फॉर्मूला ड्राइव कर सकते हैं क्या? P one upon T one is equal to P two upon T two. ठीक है, तो ये तीन नियम, गैलुसेक का नियम आयतन नियत, चार्ल्स का नियम दाब नियत, और बॉयल का नियम क्या हो जाएगा बच्चों? ताप नियत। तो इनके हिसाब से तीन फॉर्मूला बेस्ड सवाल बनते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट है बच्चों चौथा नियम कौन सा? आवोगाद्रो का नियम। 10 मिनट की क्लास होने वाली है, बिल्कुल रिवीजन हो जाएगा पूरे चैप्टर का। आवोगाद्रो का नियम, आवोगाद्रो का नियम, आपको बस नियम याद होने चाहिए। सवालों का क्या है, सवाल के अंदर कोई भी डाटा दे के आपको ये फॉर्मूला लगाना है, बिल्कुल टेंथ बेस्ट के बच्चे के जैसा सवाल होने वाला है ये, तो आपको बस नियम याद होना चाहिए। आवोगाद्रो के नियम में क्या होता है बच्चों, जो आयतन होता है वो समानुपाती होता है मोलों की संख्या के। आयतन किसके समानुपाती होता है? मोलों की संख्या के। आवोगाद्रो के नियम में अपन दाब को और ताप को क्या रखते हैं बच्चों? नियत रखते हैं आवोगाद्रो में। ठीक है, तो आयतन समानुपाती हो जाएगा किसके? मोलों की संख्या के। ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इन तीनों, इन सभी नियमों से मिलकर बनती है आदर्श गैस समीकरण। इसके अंदर आर जो होता है, जो सार्वत्रिक गैस नियतांक जिसे कहते हैं बच्चों, उसका मान आपको पता होना चाहिए। तो मैं लिख के बता देता हूँ, जो सार्वत्रिक गैस नियतांक आर होता है, इसके कई मान होते हैं। Zero point zero eight two one unit हमेशा ध्यान रखना, एटीएम, लीटर, मोल इनवर्स और केल्विन इनवर्स। ये हो गई किसमें? एटीएम लीटर के अंदर। दूसरी अपन एनर्जी के फॉर्म में अगर देखें तो आर का जो मान होगा zero point three eight point three one four joule kelvin inverse mole inverse. ठीक है, इसी की इकाई को भी क्या कहते हैं बच्चों? इसी इकाई को आप यही मान हो जाएगा, इकाई दूसरी हो जाएगी क्या? Newton per metre kelvin inverse mole inverse. आपको डायरेक्ट आर का मान भी पूछ सकता है। ठीक है, कैलोरी के अंदर पूछे तो कितने? दो कैलोरी, दो calorie kelvin inverse mole inverse. Erg के अंदर पूछे तो बिल्कुल वही eight point three one four into एक जूल के अंदर कितना अर्ग होते हैं? Ten to the power seven, तो ten to the power seven erg kelvin inverse mole inverse. तो ये आपको आर के मान है ना बच्चों, ये ध्यान में रखने हैं, क्योंकि डायरेक्ट इतना ही लेवल है अपने Lab Assistant का, कुछ ज़्यादा नहीं है। सारा एक दिन में आपको लास्ट दिन अपन रिवीजन करते करते एक दिन के अंदर सारे चैप्टर्स का मैं रिवीजन करा दूंगा आपको, और आपके निश्चित तौर पर अगर 30 सवाल आएंगे तो 25 सवाल आपके सही हो जाएंगे उस रिवीजन क्लास के द्वारा। तो आर के मान आपको ध्यान रखने हैं। आर का मान एक तो एटीएम लीटर के अंदर zero point zero eight two one litre mole inverse kelvin inverse, उसके बाद आर का मान eight point three one four joule kelvin inverse mole inverse, या इसी इकाई को लिख सकते हैं newton per metre kelvin inverse mole inverse.
कैलोरी के अंदर पूछे तो आर इज इक्वल टू दो calorie kelvin inverse mole inverse, और अर्ग के अंदर पूछे तो एक जूल इज इक्वल टू दस की घात सात अर्ग होता है, तो जूल वाली कंपोनेंट को दस की घात सात से डायरेक्ट गुणा कर दो, आर इज इक्वल टू आठ point three one four into ten to the power seven erg kelvin inverse mole inverse. Most important है, मैं फिर से कह रहा हूं आपको, आर सार्वत्रिक गैस नियतांक, इसका मान आपको ध्यान में रखना है, ये सारी वैल्यूज आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चों ग्राहम का विसरण नियम। कौन सा नियम है? ग्राहम का, ग्राहम का विसरण नियम बच्चों। ग्राहम का विसरण नियम क्या कहता है आपको? ग्राहम का विसरण नियम क्या कहता है बचाओ? अक्रिय, अक्रिय गैसीय गैसों के लिए लागू होता है, पहली बात ये किन के लिए लागू होता है? अक्रियाशील गैसों के लिए लागू, गैसों के लिए लागू होता है, ठीक है। और कहता है जो, अ, गैसों का जो विसरण होगा वो व्युत्क्रमानुपाती होता है उसके मॉलिक्यूलर वेट के, ठीक है, या मैं कहूँ व्युत्क्रमानुपाती होता है एक बटे उनके अनुरूप घनत्व के, ठीक है, वाष्प घनत्व के, ठीक है। वाष्प घनत्व इज इक्वल टू क्या होता है बच्चों? मैंने आपको कहा था क्लास के अंदर याद रखने को, वाष्प घनत्व इज इक्वल टू होता है मॉलिक्यूलर वेट अपॉन दो, अणुभार बटा दो, ठीक है। यहाँ से मा-, वाष्प घनत्व और मॉलिक्यूलर वेट एक दूसरे के समानुपाती हो जाएंगे। बस एक फॉर्मूला ये आपको ध्यान में रखना है, विसरण की जो दर होती है वो व्युत्क्रमानुपाती होती है किसके? मॉलिक्यूलर वेट के अंडररूट के, ठीक है। तो यहाँ से अपन निकाल सकते हैं क्या, क्या निकाल सकते हैं? विसरण की दर निकाल सकते हैं बच्चों, किस प्रकार से? R one upon R two is equal to under root molecular weight two का अपॉन मॉलिक्यूलर वेट बच्चों एक का। तो बस इतना ध्यान में रखना, आपका एक भी सवाल गलत नहीं होगा, बिल्कुल निश्चित रहिए आप, ठीक है। तो ये ग्राहम का विसरण नियम हो गया। विसरण की दर किसके समानुपाती होती है बच्चों? एक बटा मॉलिक्यूलर वेट के अंडररूट के, या मैं कहूँ एक बटा मॉलिक-, अ, घनत्व के अंडररूट के। तो ये हो गया अपना ग्राहम का विसरण नियम। नेक्स्ट अपन पढ़ते हैं क्या? डाल्टन का आंशिक दाब का नियम। क्या? डाल्टन का, डाल्टन का आंशिक दाब का नियम बिल्कुल आसान है। एक कंटेनर के अंदर बहुत सारी गैसें भर रखी है, तो इसका टोटल जो बच्चों प्रेशर होगा वो किसके होगा? इंडिविजुअल उनके आंशिक दाब के योग के बराबर, P one plus P two plus P three इस प्रकार से होगा, ठीक है। इनका पी वन पी टू क्या है बच्चों? आंशिक दाब है। और आंशिक दाब किस प्रकार से निकल, निकालते हैं अपन? P A is equal to P naught pure अवस्था में दाब प्लस, अ, इंटू उसका मोल भिन्न। तो ये आपको मैंने विलियन चैप्टर के अंदर सिखाया था, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कर सकते हो। ये भी अक्रिय गैस, अ, गैसों के लिए लागू होता है। अरे कर सकते हो, बताओ जरा, कोई समस्या वाली बात नहीं है। तो ये हो गया बच्चों डाल्टन का आंशिक दाब का नियम, जो कि अत्यंत ही आसान है बच्चों, ठीक है। गैस की गतिज ऊर्जा की समीकरण क्या होती है? नेक्स्ट क्या है अपनी गैस की गतिज समीकरण।
गैस की गतिज समीकरण बच्चों मैंने आपको क्लास के अंदर ड्राइव करके भी बताया था, लेकिन आपको डायरेक्ट याद रखना है कितना होता है। P V is equal to one by three M N V R M S का स्क्वायर होता है बच्चों, बस ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। एवरेज काइनेटिक एनर्जी अगर आपको पूछे तो वो कितनी होगी बच्चों, तीन प्रकार का अलग अलग वेग एक कंटेनर के अंदर गैसों का आपको ध्यान में रखना है। एक तो वी आर एम एस और एक वी एवरेज और एक कौन सा V maximum probability. V R M S जो होगा बच्चों वो होगा under root three P by D, ये होगा एवरेज कितना होगा under root eight P by pi D, और ये कितना होगा under root two P by D. तीनों आपको ध्यान में रखना है। किसी प्रकार की कोई समस्या है बच्चों बताओ, तो ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है क्या बच्चों, वांडरवाल गैस समीकरण। क्या वांडरवाल गैस समीकरण या वास्तविक गैस समीकरण जिसे कहते हैं, वांडरवाल समीकरण डायरेक्ट आपको ध्यान में रखनी है। वांडरवाल समीकरण, इसमें तो बस आप अगर ये नियम वगैरह समीकरण याद रख लोगे तो भी आपका सवाल गलत नहीं होगा। तो ये क्या होती है, P plus A N square upon V square V minus N B is equal to N R T. बस ये ध्यान में रखना आप। ये क्या है बच्चों, वांडरवाल गैस समीकरण, ठीक है, कर लोगे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आगे चलें, ये हो गई अपनी बच्चों क्या वांडरवाल गैस समीकरण। इस प्रकार से आपको फास्ट रिवीजन करना है एकदम सुपर फास्ट तरीके से, ठीक है। तो ये हो गई बच्चों, इतनी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। अगर इतनी चीज़ें आप ध्यान में रख लेते हो निश्चित तौर पर 100% मैं गारंटी कहता हूँ आपका गैसीय स्टेट के अंदर एक भी सवाल गलत नहीं होगा। बिल्कुल सिंपल बेसिक देसी भाषा में सवाल आएगा, इससे ज़्यादा वैसे ये चैप्टर काफ़ी बड़ा है, काफ़ी सारे सवाल बनते हैं, लेकिन आपके लेवल के नहीं बनेंगे। प्रयोगशाला सहायक के अंदर बिल्कुल सूत्र बेस्ड सवाल पूछेगा, फॉर्मूला बेस्ड बिल्कुल। तो वांडरवाल गैस समीकरण क्या है, P plus A N square upon V square V minus N B is equal to N R T. इससे पहले अपने गतिज गैस समीकरण पढ़ी थी, उसका ये फॉर्मूला होता है V R M S, V average और वी मैक्सिमम प्रोबेबल जो वेग होगा वो आपको ध्यान में रखना है। डाल्टन का आंशिक दाब का नियम क्या कहता है, पी टोटल सभी गैसों का जो दाब होगा उसके आंशिक दाब के योग के बराबर होगा। ग्राम का विसरण नियम, गैस का जो विसरण की जो दर होती है वो मॉलिक्यूलर वेट के रूट के व्युत्क्रमानुपाती होती है। नेक्स्ट आवोगाद्रो का नियम क्या था, पी टी नियत करने पर गैस का आयतन है मोलों की संख्या के समानुपाती। आर के अपन डिफरेंट डिफरेंट मान आपको याद रखने हैं। गैलुसेक के नियम के अंदर आयतन को नियत करना है, चार्ल्स के में दाब को और बॉयल के अंदर ताप को नियत करना है, ठीक है बच्चों, ये आपको ध्यान में रखना है। इससे पहले अपन एस ब्लॉक पढ़ा था, एस ब्लॉक का एक फास्ट रिवीजन मार लेते हैं। एस ब्लॉक में क्या था अपन ने पढ़ा था, सोडा लाइम किसे कहते हैं, तो C A O calcium oxide plus N A H का जो घोल होता है उसे सोडा लाइम कहते हैं। धावन सोडा किसे कहते हैं, N A two C O three को। बेकिंग सोडा किसे कहते हैं, sodium bicarbonate N H C O three को। खास बात, इसका उपयोग किया जाता है अग्निशामक के अंदर सी ओ टू उत्पन्न करने में। ध्यान रखना, 70 केजी का एक आदमी होता है, उसके अंदर 90 ग्राम तो सोडियम और 170 ग्राम पोटेशियम होता है। एटीपी से एडीपी के अंदर टूटने पर 3 सोडियम आयन बाहर की ओर और 2 पोटेशियम आयन व एक एच प्लस आयन झिल्ली के आंतरिक तरफ की ओर गति करता है। पीओपी का सूत्र है C S O four dot half H two O, जो कि जिप्सम से प्राप्त होता है। जिप्सम का फॉर्मूला होता है C S O four dot two H two O. तो ये आपको ध्यान में रखने हैं, इससे बाहर सवाल नहीं आएगा। इससे पहले अपने धावन सोडा पढ़ा N A two C O three dot ten H two O, caustic soda N A H, बिना बुझा हुआ चूना कैल्शियम ऑक्साइड सी ए ओ, नवजात हाइड्रोजन किसे कहते हैं? परमाणुक हाइड्रोजन को। हाइड्रोजन दो प्रकार के होते हैं बच्चों, ऑर्थो और पैरा हाइड्रोजन। ऑर्थो हाइड्रोजन उसे कहेंगे जिनके प्रोटॉन के चक्कन की दिशा समान हो, और पैरा हाइड्रोजन उसे जिनके चक्कन की दिशा प्रोटॉन के चक्कन की दिशा विपरीत हो। ज़्यादा स्थायी कौन सा होता है? ऑर्थो हाइड्रोजन इसमें ज़्यादा स्थायी होता है। चूना पत्थर किसे कहते हैं? C S three. Calcium carbonate को कहते हैं चूना पत्थर। लाइम वाटर किसे कहते हैं बच्चों? Calcium oxide plus H two O का जो घोल होगा उसे लाइम वाटर कहेंगे, उसे बिना भुजा हुआ भुजा हुआ चूना भी कहा जाता है इसको, ठीक है। इससे पहले अपन ने पढ़ा वाटर गैस। वाटर गैस का क्या कॉम्बिनेशन होता है? कैल्स कार्बन ठोस अवस्था में प्लस एच टू ओ, जिससे अपने को कैल्स carbon monoxide plus H two gas मिलती है, जिसे वाटर गैस कहा जाता है। फर्स्ट है कि धातुओं को अत्यधिक क्रियाशीलता होने के कारण केरोसिन के अंदर रखा जाता है, लेकिन लिथियम का घनत्व बहुत ही कम होता है, इस कारण वो केरोसिन पर तैरने लग जाता है, जिस कारण इसको मोम के अंदर रखा जाता है। सोडियम प्लस क्या है? डाउन प्रक्रम द्वारा इसको प्राप्त किया जा सकता है। तो इतनी बात आप ध्यान में रख लेना, बार बार रिपीट करते जाओ, एक भी सवाल गलत आपका नहीं होगा। एमपीबीपी की अपन ने बात करी थी एस ब्लॉक के अंदर, तो ऊपर से नीचे जाने पर एमपीबीपी क्या होता है? घटता है बच्चों। जलयोजन का क्रम क्या होगा? लिथियम का सबसे ऊपर वाले का, छोटे आकार वाले का जलयोजन ज़्यादा होता है, तो ऊपर से नीचे जाने पर जलयोजन की प्रकृति घटती जाती है। इससे पहले अपन ने साइज देखा था, तो साइज का ये ऑर्डर आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और ये अपना एस ब्लॉक का भी अपने फास्ट रिवीजन कर लिया। तो इस प्रकार से बच्चों आपको सारी क्लासेस का रिवीजन अपन कराते रहेंगे और बने रहिए अपने साथ, क्योंकि बच्चों रिवीजन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। एक मिनट का समय खराब मत कीजिए, बीस दिन आपको दिन रात अगर रिवीजन कर लोगे ना आप, केवल रिवीजन, कॉन्सेप्ट पता ना हो चाहे केवल रिवीजन, आप सारा सामान का जितना भी आप पढ़ रहे हो उसको सर पे बांध लेना और एग्जाम के अंदर चले जाना, आराम से 400 सवालों में से आपके तीन सौ, चार सौ नंबर में से 300 नंबर आ जाएंगे, मेरी आपसे वादा है ये। तो आप महत्वपूर्ण ये है कि आप रिवीजन टाइम टू टाइम करते रहे, तो अपन ऐसे करते करते सबका रिवीजन कर लेंगे। एक दिन एक बड़ी क्लास ले लेंगे, फिर बड़ी क्लास ले लेंगे, जितना आप कहेंगे उसका आपको रिवीजन कराते जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत बच्चों।